यूपी की योगी सरकार स्वास्ट वैवस्था को लेकर लाखदावे करे लेकिन हकीकत यह है कि स्वास्थ महकमे को ना दो जिन्दों की قदर है और ना ही मुर्दों की फिक्र बस अगर कुछ है तो लूट के मोके पर तलाश यहां मरीजों का खुलेयाम सोशन हो तो रहा है और साथ ही लाशों के नाम पर भी लूटी की जा रही है सरकार द्वारा शव पहुचाने के लिए दिया गया वाहन मंडली अस्पताल के स्टैंड में सड़ रहा है और विभाग के लोग बीजुल का लाखो रुपे डखार जा रहा है अधिकारी है कि एक दूसरे को जिमिदार बता कर मामले से पल्ला जाड़ रहा है और जुसके परिवार के किसी की मौत हो रही है वहीं जिले भर में कहीं भी मौत होने पर शव का पोस्ट मातम होने के बाद लाश को घर तक या समशान घाट तक ले जाने के लिए सीमो को एक शव वाहन मिला है लेकिन ये शव वाहन अस्पताल गेट और पोस्ट मातम हाउस छोड़ स्टैंड में खड़ रहे है जिला स्पताल में जब किसी की मौत होती है तो उनको सरकारी शव वाहन उपलब नहीं हो पाता है स्वाजन विवश होकर प्राइवेट शव वाहन से लास ले जाते हैं और वहीं हाल सीमो को मिले शव वाहन की है जो हमेशा स्टैंड में खड़ रहता है पोस्ट मार्टम हाउस के पास से प्राइवेट शव वाहन अपना डेरा जमाय रहते हैं और नीजी शव वाहन संचालों को द्वारा मृत्त के सवजनों से खुली लोट हो रही है जबकि इन वाहनों के संचालन के लिए डीजल का पैसा सरकार देती है डीजल का पैसा कहा जाता है कोई बताने वाला नहीं है सूतरों की माने तो सरकारी वाहन खड़ा करने के लिए के पीछे बड़ा कारण कमिशन खोरिये और अस्पताल परिसर और मोर्चोरी के पास निजी अम्बुलन्स खड़ा करने वाली विभाग के लोगों को भारी कमिशन देते है